संसद के नए भवन में संसद का विशेष सत्र चल रहा है और सभी सांसदों ने आज बड़े उत्साह के साथ जो पुराने संसद भवन से नए संसद भवन की तरफ आए और पूरे जोशो खरोश के साथ सभी सांसद जो हैं वो नए संसद भवन में पहुंचे। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं Farrukhabad (UP) के सांसद Mukesh Rajput जी। आपका Sansad TV में बहुत बहुत स्वागत है राजपूत जी। आज पहला दिन, नया जोश, नई संसद और बहुत सारी नई चीज़ें, क्या कहना आपका?
इसके लिए सबसे पहले मैं माननीय प्रधानमंत्री और उनकी टीम को बधाई देता हूं कि उन्होंने इतने कम समय में इस लोकसभा को बना के तैयार किया, नई लोकसभा को बना के तैयार किया, इसलिए मैं बधाई देता हूं माननीय प्रधानमंत्री की, इस देश के यशस्वी प्रधानमंत्री को बधाई देता हूं। और साथ साथ में मैं कहूँगा कि नई जो लोकसभा बनी है इसमें अपने वास्तुशास्त्र के आधार पर और अपने हिंदुस्तान के अपने शिल्पकार हैं, अपने हिंदुस्तान के इंजीनियर्स हैं, हिंदुस्तान के श्रमकार हैं, हिंदुस्तान के सभी आला अधिकारी हैं। ये लगता है कि ये संसद भवन हिंदुस्तान की संसद भवन है। हालांकि वो, वो पहले वाली भी संसद भवन भी ऐतिहासिक भवन है, लेकिन ये है कि इसमें ये लगता अपना है और वो <laughs> लगता है कहीं ना कहीं हमें किसी के द्वारा गिफ्ट दी गई है। हालांकि हमारे ही श्रमकारों द्वारा वो भी बनाई गई है और वहाँ आज़ादी का पहला दिन वहीं से आज़ादी की घोषणा हुई, तो इसलिए वो भी हमारे लिए यादगार है। लेकिन ये इसकी बात अलग है कि इसमें ये लगता है कि ये इसमें अपनत्व लगता है कि ये भारतीय संस्कृति के आधार पर, वास्तुशास्त्र के आधार पर अपने शिल्पकारों द्वारा बनाया गया। इसके लिए पहला दिन था तो आज हमने देखा कि हाउस चालू हुआ, तो हाउस चालू में बिना पेपरलेस की जैसे अपने स्मार्ट लैपटॉप लैपटॉप पर, टेबलेट पर सब कुछ देख सकते हैं। पहले हम लोगों को हाथ उठा के मंगाना पड़ता था, आप क्या आने वाला, आप क्या आने वाला, अपना बटन दबाइए और अपने ही टेबल पर सब पूरी जानकारी कर लीजिएगा। तो इसलिए नई जो संसद बनी है बिल्कुल आधुनिक है। नए भारत के नए भारत के निर्माण में इस लोकसभा का बहुत ज़्यादा योगदान रहेगा मुझे लगता है।
आपने बताया कि पेपरलेस तो हुई ही, साथ में अगर संसद की बात करें, आप वहाँ काम कर रहे हैं, बिल्कुल टैब पे आप, आपको पूरी जानकारियाँ मिल रही हैं, सारे के सारे बिल जो आने वाले हैं, डॉक्यूमेंट्स वहीं पे हैं। और भी इसका ऑडियो सिस्टम हो चाहे विजुअल सिस्टम हो, तकनीक जो है नए संसद भवन की, उसके ऊपर क्या कहना?
ये तकनीक मैंने कहा नहीं कि इस नई तकनीक से ही आत्मनिर्भर भारत की इस लोकसभा में देखने को मिलती है और इसके में जो काम करेंगे, चाहे सांसद हो चाहे यहाँ का स्टाफ हो, उससे आत्मनिर्भर भारत की एक तरह से झलक दिखती है। इसके लिए भी मैं अपने देश के वैज्ञानिकों को और अपने देश के तकनीकी में जो लोग हैं उनको सबको बहुत आभार व्यक्त करता हूँ, कि साधुवाद देता हूँ कि उन्होंने इस सब नई तकनीकों से इस लोकसभा से में उपयोग किया है और सब उसका उपयोग कहीं ना कहीं हम लोगों को पेपरलेस होने में, अन्य कई सुविधाओं में इसमें सहायक होगा।
संसद का विशेष सत्र और उसकी विशेष बात भी सामने आ गई, जो नारी शक्ति वंदन अधिनियम, ये जो है सरकार की तरफ से पेश कर दिया गया है।
इस पे आगे चर्चा होगी। क्या कहना चाहेंगे आप आधी आबादी की बात नई संसद में पहले ही दिन?
नहीं, बिल्कुल नहीं, ये सत्र ऐतिहासिक सत्र है। माननीय प्रधानमंत्री ने कहा है छोटा सत्र जरूर है लेकिन ऐतिहासिक सत्र रहेगा। तो ऐतिहासिक सत्र के मतलब ये है कि इसमें जो काम ना कर पाई हो कांग्रेस और कांग्रेस के सहयोगी दल जो काम को नहीं कर पाए हो, इस छोटे से अधिवेशन, छोटे से सत्र में वो काम नारी सशक्तिकरण के दृष्टिकोण से नया जो महिलाओं के लिए आरक्षण बिल आ रहा है, ये मुझे लगता है कि आधी आबादी के लिए इस तरह के कांग्रेस ने प्रयास किए होंगे, लेकिन उन्होंने सकारात्मक प्रयास नहीं किए। माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा जो प्रयास हो रहा है ये सफल होगा और इससे हमें लगता है कि पूरे देश में हमारी जो मातृ शक्ति है उन्हें इसमें बड़ा ही उन्हें इसकी सुखद अनुभूति होगी कि वो भी लोकसभा में आएंगी और अपना प्रतिनिधित्व कर सकेंगे और देश को आगे ले जाने में अपना भी योगदान दे सकेंगे।
तो सांसद नरेश राजपूत जी का कहना है कि आधी आबादी को जब भी प्रतिनिधित्व दिया जाएगा उनकी आवाज़ संसद में भी बुलंद होगी और जो उनकी भागीदारी है वो भी बढ़ेगी। पवन कुमार शर्मा, Sansad TV, नई दिल्ली।